तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Hindi grammar specially for class tenth और ट्वेल्थ के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। हिंदी ग्रामर के अंतर्गत हम लोग आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे क्रिया यानी कि वर्ब के बारे में, जिसको आप लोग इंग्लिश में ज़रूर पढ़े होंगे वर्ब, ठीक है। उर्दू में इसको फेल कहा जाता है, जो कि मैं उर्दू ग्रामर में आप लोग को पढ़ा ही चुकी हूँ। उर्दू ग्रामर का ऑब्जेक्टिव चल रहा है, तो वो खैर बात अलग है। आज के इस वीडियो में चलिए हम लोग हिंदी ग्रामर को स्टार्ट करते हैं। अगर टेंथ ट्वेल्थ क्लास के अलावा किसी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो भी आज का ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। क्रिया एक ऐसा टॉपिक है जिससे तीन चार क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। स्टार्टिंग में ही आप लोग फटाफट लाइक शेयर कर दे, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा जो कुछ भी समझ में आता है, तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि यस मैम हमें समझ में आया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, समझते हैं फटाफट क्रिया को। क्रिया किसे कहते हैं? क्रिया को इंग्लिश में कहते हैं वर्ब और उर्दू में कहते हैं फेल। क्रिया कहते हैं काम को। सिंपली समझने के लिए समझिए कि काम को ही क्या कहते हैं, क्रिया कहते हैं। लेकिन अगर डिफिनेशन की बात की जाए तो देखिए डिफिनेशन में परिभाषा लिख दी हूँ। जिस शब्द से किसी कार्य का करना या फिर होने का बोध हो उसे कहते हैं हम लोग क्रिया। मतलब कि आप लोग सिंपली ये समझ जाइए कि जिस शब्द से किसी काम का होना पता चले कि काम हुआ है, उस शब्द को कहेंगे हम लोग क्रिया। जैसे कि दौड़ना, पता चल रहा है ना कि दौड़ने का काम हुआ है, यानी कि काम हुआ है। अब चाहे वो कोई भी काम क्यों ना हो, दौड़ने का काम हो, हंसने का काम हो, बोलने का काम हो, चलने का काम हो, पढ़ने का काम हो, लिखने का काम हो, काम हुआ हो, जिस शब्द से पता चले कि मतलब जिस शब्द से किसी काम का होना पता चले, अब चाहे वो कोई भी काम क्यों ना हुआ हो, उसे क्या कहते हैं हम लोग, क्रिया कहते हैं। तो दौड़ना, चलना, हंसना, खेलना, बोलना, उठना, बैठना, भागना, चोरी करना, ठीक है, ये सारा क्या है, काम है। अब आगे बढ़ते हैं। क्रिया, क्रिया के दो भेद होते हैं, यानी कि दो प्रकार, दो टाइप। पहला है अकर्मक क्रिया और दूसरा है सकर्मक क्रिया। ये यहाँ से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सकर्मक क्रिया है या फिर निम्नलिखित में से कौन अकर्मक क्रिया है, ठीक है। या फिर कोई भी एक सेंटेंस दे देगा और बताए, पूछेगा आपसे कि बताइए ये क्रिया का कौन सा प्रकार है या फिर कौन सा भेद है। तो समझिए यहाँ पर अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं। अकर्मक क्रिया जो है ना, इसमें कर्म नहीं होता है। देखिए कर्म नहीं होता है, डायरेक्ट में लिख दूँ यहाँ पर क्या है, अ, स्टार्टिंग में ही लगा है अकर्मक क्रिया, या अकर्म यानी कि जिसमें कर्म नहीं हो, जिसमें कर्म का पता ही ना चले। और दूसरा है सकर्मक क्रिया, यानी कि कर्म साथ साथ हो, यानी कि जिसमें कर्म हो, उस तरह की क्रिया को कहते हैं सकर्मक क्रिया। यानी कि जिस क्रिया में कर्म ना हो उसे कहते हैं अकर्मक क्रिया। देखिए स्टार्टिंग में अ और कर्म लगा है ना, अकर्मक, जिसमें कर्म ना हो। और जिस क्रिया में कर्म हो यानी कि कर्म साथ साथ हो, उसे कहते हैं सकर्मक क्रिया, यानी कि सकर्म, यानी कि कर्म जो है ना साथ साथ हो, सकर्मक क्रिया। एग्जाम्पल, वह खेलने गया, इसमें कर्ता पता है कि करने वाला कौन है, वह है। खेलना क्या हो गया, क्रिया है। पता नहीं चल रहा है कि कर्म क्या है, यानी कि इसमें कहीं भी कर्म देखने को नहीं मिल रहा है। वह खेलने गया, इसमें कहीं भी आप लोग को कर्म नहीं दिख रहा है, यानी कि इस क्रिया में कर्म नहीं है। लेकिन अगर बात की जाए इस एग्जाम्पल की तो देखिए वह क्रिकेट खेलने गया, इसमें आप लोग को कर्म दिख जाएगा। कौन सा कर्म है, तो जी हाँ क्रिकेट कर्म है। वो तो हो गया कर्ता, यानी कि जिसने काम किया है वह खेलना है, यानी कि खेलने का काम वह किया है तो वो हो गया कर्ता। खेलना हो गया क्रिया, ठीक है, और ये हो गया कर्म। वो क्या खेलने गया, तो क्रिकेट खेलने गया, तो क्रिकेट हो गया कर्म, ठीक है ना। तो इसमें कर्म देखने को मिल रहा है, तो इसमें कर्म साथ साथ है। ये ऐसा क्रिया है जिसमें कर्म है और ये एक ऐसा क्रिया है जिसमें कर्म नहीं है, यानी कि वह खेलने गया, क्या खेलने गया, कर्म नहीं पता चल रहा है, ठीक है। तो इसको कहेंगे अकर्मक क्रिया। क्यों? क्योंकि इसमें कर्म नहीं है। और इसमें कर्म है कि वह क्या खेलने गया, तो क्रिकेट खेलने गया, क्रिकेट क्या हो गया, कर्म। तो ये इसमें कर्म है ना, कर्म साथ साथ है, जिस क्रिया में कर्म हो उसको कहते हैं सकर्मक क्रिया। तो ये एग्जाम्पल किस चीज़ का है, सकर्मक क्रिया की। वह पढ़ा, ठीक है, तो वह पढ़ा, इसमें पढ़ने का तो काम हुआ है, क्रिया भी है कर्ता भी है, लेकिन कर्म नहीं है कि वो क्या पढ़ा, तो वह पढ़ा हो गया अकर्मक क्रिया। लेकिन उसने किताब पढ़ा, तो अब यहाँ पर इसमें कर्म भी पता चल गया, उसने पढ़ा और क्या पढ़ा, तो किताब पढ़ा, किताब क्या हो गया, कर्म हो गया। तो उसने किताब पढ़ा, ये एग्जाम्पल है सकर्मक क्रिया की जिसमें कर्म है। उसने अखबार पढ़ा, क्या पढ़ा, अखबार पढ़ा, तो ये हो गया कर्म, तो इसमें कर्म है तो इसको कहेंगे सकर्मक क्रिया। लेकिन सिर्फ उसने पढ़ा, वो हो जाएगा अकर्मक क्रिया। I hope आप लोगों को क्रिया के ये दोनों भेद समझ में आ गए होंगे, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। अब जरा हम लोग आगे बढ़ते हैं, थोड़ा और समझ लेते हैं धातु के बारे में। देखिए आप लोग केमिस्ट्री में धातु पढ़े होंगे, मेटल, मेटल और नॉन मेटल, यानी कि धातु और अधातु। लेकिन यहाँ पर हिंदी ग्रामर में धातु, ज़रा समझिए कि हिंदी ग्रामर में धातु कहते किसे हैं। केमिस्ट्री की बात अलग है, उसमें हम लोग धातु पढ़े होंगे, लेकिन यहाँ पर हिंदी ग्रामर में समझिए कि धातु किसे कहते हैं। जिस मूल शब्द से क्रिया का निर्माण हो उसे कहते हैं हम लोग धातु, यानी कि वह मूल शब्द जिससे क्रिया का निर्माण होता है, क्रिया बनता है, वर्ब बनता है, उसे ही हम लोग कहते हैं धातु। देखिए यहाँ पर मैं एग्जाम्पल में लिख दी हूँ, दौड़। दौड़ एक ऐसा मूल शब्द है जिससे बनता है क्रिया, दौड़ना। दौड़ना किससे बना है, दौड़ से बना है। पहले दौड़ था, तो दौड़ एक ऐसा मूल शब्द है जिससे क्रिया बन रहा है दौड़ना, तो दौड़ क्या कहलाएगा, धातु कहलाएगा। यानी कि जिस मूल शब्द से क्रिया बने, ठीक है, वर्ब बने, उस मूल शब्द को कहा जाता है धातु, ठीक है। तो दौड़, चल, हंस, खेल, भाग। तो ये सभी मूल शब्द क्या कहलाएंगे? धातु कहलाएंगे। और धातु के ही लास्ट में ना लगा दिया जाता है ना, तो वो बन जाता है क्रिया। जैसे कि दौड़ के लास्ट में अगर ना लगा दिया जाए तो हो जाएगा दौड़ना, चल के लास्ट में ना लगा दिया जाए तो हो जाएगा चलना, हंस के लास्ट में ना लगा दिया जाए तो हंसना, खेल के लास्ट में लगा दिया जाए ना तो खेलना, बोल के लास्ट में लगा दिया जाए ना तो बोलना। तो ये सभी शब्द जो है ना बन रहे हैं किससे? मूल शब्द धातु से। यानी कि क्रिया जो है वो धातु से बना होता है, धातु के लास्ट में ना लगा दिया जाता है तो वो हो जाता है क्या? क्रिया। I hope आप लोगों को धातु समझ में आ गया होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैं लिख दी हूँ धातु प्लस ना मिलकर क्या बनता है? क्रिया। धातु प्लस ना is equal to क्रिया, वर्ब, ठीक है। अब यहाँ पर धातु के चार प्रकार होते हैं, जरा इसको समझ लीजिए। हो सकता है कि इससे भी आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे, इसी वजह से मैं यहाँ पर आप लोगों को समझा दे रही हूँ। देखिए धातु के चार प्रकार, पहला है मूल धातु, दूसरा है सामान्य धातु, तीसरा है व्युत्पन्न धातु और चौथा है यौगिक धातु। किसे कहते हैं? मूल धातु जो स्वतंत्र हो, ठीक है, ये किसी पर आश्रित नहीं होता हो, उस तरह के कह उस तरह के शब्द को कहते हैं हम लोग मूल धातु। जैसे कि बोल, चल, फिर, दौड़, भाग, ठीक है, ये स्वतंत्र है अपने आप में, ये जो शब्द है ये स्वतंत्र है, ये किसी पर डिपेंड नहीं है। लेकिन सामान्य धातु वो ऐसे धातु होते हैं जो दूसरे पर डिपेंड होते हैं, यानी कि ये इसके लास्ट में ना जुड़ता है, यानी कि सामान्य धातु बनने के लिए लास्ट में ना जोड़ना पड़ेगा। जैसे कि बोल था तो लास्ट में ना जोड़िए तब बनेगा वो सामान्य धातु, तो बोलना, यानी कि सामान्य धातु जो है ना ये निर्भर होता है किस पर? ना पर, कि मेरे के मेरे लास्ट में ना लगा दो तो मैं सामान्य धातु बन जाऊंगा। देखिए पहले मूल धातु था बोल, और इसके लास्ट में अगर ना लगा दिया जाए तो ये हो जाएगा सामान्य धातु, और सामान्य धातु को ही हम लोग कहते हैं क्रिया, ठीक है। क्योंकि क्रिया किसे कहते हैं? जब धातु के लास्ट में ना लगता है उसे ही तो क्रिया कहते हैं, दौड़ प्लस ना दौड़ना। तो उसी तरीके से है सामान्य धातु। सामान्य धातु भी ऐसा धातु होता है जो मूल धातु के लास्ट में ना लगाने से बनता है, मतलब ये डिपेंड होता है ना पर कि मेरे अंदर ना लगेगा तभी मैं सामान्य धातु बनूंगा, ठीक है। तो सामान्य धातु का एग्जाम्पल हो गया बोलना। अगर मूल धातु है दौड़ तो सामान्य धातु हो जाएगा दौड़ना, लास्ट में ना लग जाएगा। अगर मूल धातु है चल तो सामान्य धातु हो जाएगा चलना, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पर व्युत्पन्न धातु किसे कहते हैं? जब मूल धातु के लास्ट में कोई शब्द आकर जुड़ जाए और एक नया शब्द बन जाए, उस तरह के धातु को कहते हैं व्युत्पन्न धातु। जैसे कि पहले था बोल और लास्ट में देखिए एक नया, ये दो अक्षर आकर जुड़ गया है, दो अक्षर का समूह वाना, बोल और लास्ट में वाना, तो बोलवाना हो गया, ठीक है। तो इसको कहते हैं व्युत्पन्न धातु। इस आप यूँ कह सकते हैं कि प्रत्यय आकर जुड़ गया, ठीक है, प्रत्यय भी बोल सकते हैं, या फिर लास्ट में कोई दो अक्षरों का समूह, दो अक्षरों का या फिर दो से ज़्यादा अक्षरों का समूह जाकर जुड़ जाता है मूल धातु के लास्ट में, तो उसे कहते हैं हम लोग व्युत्पन्न धातु। ठीक है, तो बोल के लास्ट में ये दो अक्षरों का समूह आकर जुड़ गया तो इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे व्युत्पन्न धातु। तो बोलवाना ये हो गया व्युत्पन्न धातु। अगर मूल धातु रहता चल चल तो फिर व्युत्पन्न धातु क्या होता, चलवाना। अगर मूल धातु रहता पढ़ तो यहाँ पर व्युत्पन्न धातु क्या होता, पढ़वाना। अब ये आखिरी टाइप है यौगिक धातु, धातु का लास्ट टाइप यौगिक धातु। देखिए नाम ही में है यौगिक, यानी कि योग, जो प्रत्यय के योग से बनता हो उस तरह के धातु को कहते हैं यौगिक धातु। मतलब मूल धातु के लास्ट में प्रत्यय जोड़ दिया जाए। प्रत्यय किसे कहते हैं, मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ ना कि जब किसी वह अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के लास्ट में जुड़ जाए और उस शब्द का मीनिंग बदल दे, एक नया शब्द बना ले, उस तरह के अक्षर या फिर अक्षरों के समूह को कहते हैं हम लोग प्रत्यय। तो जब मूल धातु के लास्ट में प्रत्यय जुड़ जाता है तो वो हो जाता है यौगिक धातु। जैसे कि बोल मूल धातु है, इसके लास्ट में प्रत्यय जोड़ दीजिए आ, तो बोला हो जाएगा, बोला, तो बोला हो गया मूल धातु। बोल प्लस लास्ट में क्या जोड़ दिया गया है, प्रत्यय आ जोड़ दिया गया है, तो बोला हो गया है। उसी तरीके से मूल धातु मान लीजिए पढ़ता, तो यौगिक धातु क्या होगा, पढ़ा हो जाएगा। मूल धातु अगर हंस होगा तो यौगिक धातु क्या हो जाएगा, हंसा। ठीक है, मूल धातु अगर दौड़ हो जाएगा तो फिर यौगिक धातु क्या हो जाएगा, दौड़ा। अगर मूल धातु को रख दिया जाए खेल तो फिर यौगिक धातु क्या हो जाएगा, खेला। अगर मूल धातु को रखा जाए भाग तो फिर यौगिक धातु क्या हो जाएगा, भागा। ठीक है, तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये चारों टाइप कि मूल धातु, सामान्य धातु, व्युत्पन्न धातु और यौगिक धातु किसे कहते हैं। बस थोड़ा थोड़ा का अंतर है। ठीक है, तो अगर आप लोगों को समझ में आया है तो एक बार कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा, ताकि हमें भी संतुष्टि मिले कि यस हाँ आप लोगों को चीज़ें समझ में आई है। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्रिया को समझे, एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। क्रिया किसी भी चीज़ का काम को, किसी भी काम को कहते हैं, जिस शब्द से काम का करना पता चले उसे कहते हैं क्रिया। ठीक है, क्रिया के दो प्रकार हैं, अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया। अकर्मक यानी कि जिसमें कर्म ना हो उसे कहते हैं अकर्मक, सकर्मक जिसमें कर्म साथ साथ हो उसे कहते हैं सकर्मक। धातु वह मूल शब्द जिससे क्रिया बने उसे कहते हैं हम लोग धातु। ठीक है, और धातु के चार प्रकार, मूल धातु, सामान्य धातु, व्युत्पन्न धातु और यौगिक धातु। मूल धातु जो स्वतंत्र हो, जो किसी पर डिपेंड ना हो, उसे कहते हैं हम लोग मूल धातु, जैसे कि बोल, हंस, खेल, दौड़, भाग। ठीक है, और सामान्य धातु जो डिपेंड हो किस पर, ना पर, कि हमारे लास्ट में ना लगाने पर ही मैं सामान्य धातु बनूंगा। ठीक है, बोल के लास्ट में ना लगा दो तो बोलना, खेलना, हंसना, भागना, दौड़ना। ठीक है, और सामान्य धातु को ही हम लोग क्या कहते हैं, क्रिया कहते हैं। ठीक है, व्युत्पन्न धातु तीसरा टाइप है, जो कि मूल धातु के लास्ट में कोई अक्षरों का समूह लगाकर बनता है, उसे कहते हैं हम लोग व्युत्पन्न धातु। जैसे कि बोल के लास्ट में वाना लग गया, दो अक्षरों का समूह लग गया, तो ये हो गया बोलवाना, खिलवाना, पढ़वाना, लिखवाना। ठीक है, तो ये हो गया व्युत्पन्न धातु। और लास्ट है यौगिक धातु, जो मूल धातु के लास्ट में प्रत्यय के योग से बनता है, प्रत्यय जुड़ जाता है तो उससे बनता है यौगिक धातु। बोल प्लस आ, बोला, खेला, हंसा, दौड़ा, भागा, ये हो जाएगा यौगिक धातु। ठीक है, तो ये हम लोग थोड़ा क्विक रिविजन कर लिए। I hope आप लोगों को ये हर एक टाइप समझ में आ गया होगा और माइंड में फिट हो गया होगा, ठीक है। तो फटाफट अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे, कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दे, वीडियो को शेयर कर दे दूसरों तक ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। और अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। I hope आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिया होगा। चैनल पर नए नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे। और जो भी आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने का मौका दिया जा रहा है तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर सिर्फ रखें नहीं, उसका रिवीजन करते रहें, प्रैक्टिस करते रहें ताकि आप लोग वो चीज़ें भूल ना सकें, ठीक है। क्योंकि अगर आप लोग रिवीजन नहीं करेंगे तो जो भी पढ़े रहेंगे वो भी भूल जाएंगे। रिवीजन करना ज़रूरी होता है। तो आप लोग जो है ना हर तीन चार दिन के बाद या फिर हर संडे को आप लोग रिवीजन ज़रूर करें, ठीक है, ताकि वो चीज़ें आप लोग के माइंड में परमानेंटली फिट रहें एग्ज़ाम के समय तक, ठीक है। और कोई कोई ऐसा टॉपिक होता है जो एग्ज़ाम दे लेने के बाद भी याद होता है। तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।